Hello guys, welcome back to the channel. आज हमारे पास है ये वाली helmet. ये जो है वेगा ब्रांड की तरफ से आती है। ये एक off road helmet है, ऑफ रोड स्टाइल वाली helmet है, आप देख सकते हो। ये मार्वल एडिशन वाली है। यहाँ पे थॉर लिखा हुआ है, आप देख सकते हो। इसमें कुछ इस टाइप का ये लगता है देखने में। अगर हम इसके बिल्ड quality की बात करें तो वो भी अच्छी है। तो अगर बात करते हैं इसके फ्रंट वाइज़र की, तो इसमें हमें डुअल वाइज़र मिलता है। आप देख सकते हो फ्रंट वाला जो वाइज़र है वो ट्रांसपेरेंट है और साथ ही एक दूसरा वाइज़र भी हमें सन वाइज़र यहाँ पे देखने को मिलता है। आप यहाँ से इसे ओपन कर सकते हो। इस helmet के बारे में मैं एक बात आपको बताना चाहूँगा। इसका जो वाइज़र है वो क्लोज़ होने के बाद भी जो है यहाँ पे हल्का सा गैप रह जाता है, जिससे हवा अंदर आ सकती है। आप देख सकते हो यहाँ पे साइड में इस जगह पे। और ये जो शील्ड है इसे आप अपने हिसाब से भी रखना चाहो तो रख सकते हो और अगर नहीं रखना चाहो तो हटा भी सकते हो। इधर नट दिए हुए हैं इसमें भी। अब अगर इसके वेंटिलेशन सिस्टम की हम बात करें तो आप देख सकते हो इधर इधर वेंट्स दिए हुए हैं। ये helmet का जो वेट है वो 1190 ग्राम्स का ये helmet है। साथ ही इसके अगर पैडिंग्स की हम बात करें तो वो रिमूवेबल हैं, बट ये बहुत थिन है, थोड़े थिक हो सकते थे। इस price रेंज के हिसाब से थोड़े मोटे होते तो अच्छा होता। साथ ही यहाँ पे एक चिन कर्टन मिसिंग है, वो भी हो सकता था, मुझे ऐसा लगता है। अगर आपको इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप इस helmet के लिए जा सकते हो। साथ ही अगर इसके लॉक्स की हम बात करें तो इसमें हमें क्विक रिलीज़ बकल देखने को मिलता है। आप देख सकते हो ईजिली लॉक ईजिली अनलॉक, कोई प्रॉब्लम नहीं। इसके जो ये वाले स्ट्रैप है वो भी एडजस्टेबल है, किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं होगी। कुछ इस टाइप का लुक है इस helmet का, आप देख सकते हो।
एक बात और, ये सिर्फ कहने को नॉन स्क्रैचेबल वाइज़र है, वैसे इसमें स्क्रैचेस आ जाते हैं, हल्का फुल्का स्क्रैच आपको दिख भी रहा होगा यहाँ पे। हालांकि आप अगर संभाल के यूज़ करोगे तो हो सकता है नहीं आए। चलिए इस helmet को पहन के आपको दिखाता हूँ। ये कुछ इस टाइप का लगता है, आप देख सकते हो फ्रंट से, साइड से कुछ ऐसा। तो ये helmet आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और ये जो helmet है इसका price 2000 रुपीज़ अभी है फ़िलहाल। आप अगर लेना चाहो तो आप अमेज़ोन से इसे बाय कर सकते हो या फिर फ़्लिपकार्ट या फिर आपको जहाँ भी मन करे। तो आपको वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सी यू.